हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं Prashant Kumar Shukla एडवोकेट। साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक और इम्पॉर्टेंट Latest Judgement के बारे में जो हाल ही में आया है, जो कि 29 फरवरी 2024 का, जहां इस व्यक्ति को निचली अदालत जो कि फैमिली कोर्ट द्वारा उसके जो उसने तलाक की जो लिए केस दाखिल किया था उसको रिजेक्ट कर लिया। उस आदेश के खिलाफ इस व्यक्ति ने इलाहाबाद हाई कोर्ट का रुख किया, जहां इस व्यक्ति की जो अपील है उसको स्वीकार करते हुए उस व्यक्ति को तलाक की डिग्री दे दी जाती है। आइए जानते हैं इस पूरे इम्पोर्टेंट judgement को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिएगा। अगर किसी केस से रिलेटेड कोई भी Query हो तो कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। और आइए जानते हैं इस इसके इम्पोर्टेंट judgement को जो कि हाल ही में आया है। इस judgement में सबसे पहले इसके इम्पोर्टेंट फैक्ट को, फैक्ट क्या है, जो ये फैक्ट है जिसमें जो व्यक्ति की जो शादी होती है, जो कि अपील करता है 15/11/1989, यानी कि इसकी जो शादी होती है 15/11/1979 में हिंदू रीति रिवाज के अनुसार होती है और यह इसकी पहली शादी होती है। उसके बाद 31/5/2007 को इसकी शादी को भंग कर दिया जाता है। उसके बाद यह वादी ने दो हज़ार इक्कीस ग्यारह दो हज़ार सात को यह अपनी प्रतिवादी के साथ अपनी दूसरी शादी करता है। यहाँ प्रतिवादी के पहले पति की मृत्यु हो गई होती है और पहले पति के विवाह के बाद उसके दो बच्चे होते हैं। शादी के दौरान पहले पति से जो लड़की रहती है उसको बच्ची को गोद लिया रहता है और वह वादी अपीलकर्ता के साथ रह रही होती है। अपीलकर्ता और प्रतिवादी दोनों पेशे में डॉक्टर हैं और वो एक जगह कार्यरत हैं। अपीलकर्ता ने जो कि भारतीय सेना में लगभग 30 वर्ष तक भी सेवा की है। और शादी के बाद जो प्रतिवादी है वो अपीलकर्ता को यानी उस व्यक्ति को छोड़ देती है और वो अलग रहने लगती है। और उसके बाद मुकदमा दायर करने से पहले यानी कि 6 साल के लिए वो अपील करता है यानी कि पति को छोड़ दी गई होती है। और ये भी कहा गया कि जो अपील करता है और प्रतिवादी के बीच में कोई भी शारीरिक संबंध स्थापित नहीं हुआ। इसके अलावा वह शादी के साथ साथ अपनी जो दत्तक पुत्री पे भी आरोप लगा रही होती है और जिसके कारण मानसिक क्रूरता का शिकार हुई। अपीलकर्ता के साथ भी दुर्व्यवहार किया गया, यानी कि अपीलकर्ता यानी कि पति अपने दत्तक पुत्री के साथ कोई भी मधुर संबंध नहीं, ये भी आरोप लगाया गया। और जो व्यक्ति जो लड़की है एक अनाथ और नाजायज बच्चा कहा गया और उसे फेंक दिया जाना चाहिए, ये भी बात आई। साथ ही साथ प्रतिवादी का जो व्यवहार अपीलकर्ता यानी कि उसकी लड़की के साथ मानसिक स्थिति बिगड़ने लगी। प्रतिवादी ने अपीलकर्ता के साथ उसके दोस्तों रिश्तेदारों के साथ अभद्र व्यवहार किया और उसका अपमान किया, जिससे उसे बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ी। वह छोटी-छोटी बातों पर अपीलकर्ता की बेटी से झगड़ती थी और उससे नफरत करती थी। इससे भी अधिक उसने बिना किसी उचित कारण अपीलकर्ता के चरित्र की हत्या, उस पर यह भी आरोप लगाया गया कि वह अवैध गतिविधियों में भी शामिल है।
और प्रतिवादी अपने बयानों आरोपों से इनकार करते हुए वो आरोपों पे आपत्ति दर्ज की। उसने कहा कि जो अपीलकर्ता से यह जानकर शादी की थी कि उसकी पूर्व पत्नी ने एक बच्ची जो कि एक लड़की को गोद लिया है, क्योंकि प्रतिवादी के भी दो बच्चे हैं और जो प्रतिवादी है वो एक पेशे में डॉक्टर है और वर्तमान में वो एक जगह में कार्यरत है। अपीलकर्ता का उसके शादी को आठ साल बीत चुके हैं, जबकि जो प्रतिवादी यानी कि जो औरत है वो छुट्टी जब मिलती है तो वो अपीलकर्ता से मिलने आती रहती है। और ये भी उसने बताया कि वो अपीलकर्ता भी समय समय पर उसके पास आता रहता है। और उसने इस बात से भी इनकार किया कि उसने अपीलकर्ता से कभी दुर्व्यवहार नहीं किया और उसके अपीलकर्ता जो गोद जो बेटी है उसके साथ हमेशा उसके साथ अच्छे संबंध है। ये बात किसने कही? और ये जो उसकी अपीलकर्ता यानी कि उसकी जो पत्नी है उसने ये बात की। तो ये जो पूरा मामला है इसके इम्पोर्टेंट फैक्ट है। जो अपील करता है जिसने इलाहाबाद हाई कोर्ट समय उसके वकील के माध्यम से क्या बात रखी आइए वो जानते हैं। कोर्ट के समक्ष ये बात रखी गई कि जो अपील करता है उसने अपनी दत्तक पुत्री जो लड़की के संबंध प्रतिवादी द्वारा क्रूरता व्यवहार करने के बारे में बताया। वादी के अनुसार प्रतिवादी जो है उसकी लड़की को अनाथ नाजायज बच्ची कहकर बुलाता था और कहता था कि इसे कूड़ेदान में फेंक दो। वादी द्वारा यह भी कहा गया कि प्रतिवादी जो लड़की के साथ क्रूर व्यवहार करता था, छोटी-छोटी बातों पे उसे झगड़ा करता था। साथ ही साथ यह भी बताया गया कि जो प्रतिवादी ने अपने बचाव में आरोपों से इनकार किया क्योंकि वादी प्रतिवादी दोनों पेशे में डॉक्टर हैं और यह भी एक स्वीकृत तथ्य है कि जो दत्तक पुत्री जो लड़की है जो कि वयस्क है और शादी के योग्य है और उस एक बुद्धिमान लड़की है, लेकिन ऐसी बात नहीं मिली। बयानों के दर्ज करने के दौरान वादी द्वारा जांच की गई जो कि प्रतिवादी यानी कि पत्नी द्वारा उसके प्रति किए गए दुर्व्यवहार और गंदी भाषा के इस्तेमाल करने की पुष्टि कर रहा है। आस्था मतलब द्वारा अदालत में उपस्थित होकर वादी के बयानों में पुष्टि में कोई भी बयान नहीं दिया गया। वादी ने यह भी साबित नहीं किया कि उसने साक्ष्य में बयान अपीलकर्ता द्वारा ऐसा कोई भी साक्ष्य प्रस्तुत नहीं किया गया जो प्रतिवादी द्वारा उसकी दत्तक पुत्री जो लड़की के साथ दुर्व्यवहार, अपमानजनक व्यवहार तथा गंदे शब्दों का प्रयोग की पुष्टि करता हो। और निचली अदालत के उपरोक्त जो जो तथ्य थे, जहां अपीलकर्ता की तरफ से जो वकील ने यह भी कोर्ट के समय बात रखी कि निचली अदालत ने परिप्रेक्ष्य के तथ्यों की सराहना नहीं की और प्रतिवादी ने अपने लिखित में अपीलकर्ता के खिलाफ लगाए गए जो आरोप हैं, जिसमें अपीलकर्ता के द्वारा की गई जो क्रूरता प्रतिवादी द्वारा दायर बचाव में विशेष रूप से विवादित नहीं किया गया। वास्तव में जो बात है कि जो ये भी पहलू नहीं बताया गया है कि जो हिंदू विवाह अधिनियम तेरह वन आई बी के तहत अपीलकर्ता द्वारा दायर गए आवेदन निर्णय लेते समय निचली अदालत ने विचार किया हो। निचली अदालत ने निष्कर्ष देते हुए पार्टियों की दलीलों को ने और उसके प्राशंसिक बयानों के बारे में भी जीरो को पूरी तरह से नजरअंदाज किया। ये भी एक इम्पोर्टेंट बात जो प्रति याचिकाकर्ता यानी कि वो अपील करता पति के जो वकील हैं उनके कोर्ट के समक्ष बात रखी गई। प्रतिवादी ने इसका जोरदार विरोध किया। उसने उनकी तरफ से जो वकील ने यह कहा कि प्रतिवादी एक वृद्ध महिला होने के नाते तलाकशुदा एक के साथ कलंक के साथ नहीं बनना चाहती और प्रतिवादी ने पक्षों के बीच पवित्र रिश्ते का सम्मान करने के लिए सभी प्रयास किए। और उसके कोर्ट वकील के माध्यम से कोर्ट के समक्ष ये भी बात रखी गई कि वह अभी भी अपने बेटे की सहायता में अपील करता के देखभाल करने के लिए तैयार है, लेकिन केवल अलगाव की लंबी अवधि का मतलब विवाह को अपूर्णीय विघटन नहीं हो सकता। तो ये बात जो रखी गई प्रतिवादी की तरफ से उसके वकील के माध्यम से रखी गई। आइए जानते हैं कि न्यायालय का क्या तर्क था, न्यायालय ने क्या तर्क दिया। न्यायालय ने यह कहा कि जो अपील है जो कि दो एक तीन बारह दो हज़ार उन्नीस के आदेश को स्वीकार कर लिया और तेईस एक दो हज़ार बीस के अनुसार एकमात्र प्रतिवादी चौबीस एक दो हज़ार बीस का एक साधारण पोस्ट की जो फिक्सिंग के माध्यम से जारी किए गए नोटिस वापस नहीं किए गए, कोई भी उपस्थित नहीं हुआ। और इसमें और क्या इंपॉर्टेंट बात कही गई, आइए वो जानते हैं। और ये भी अ, मामला था कि जो हिंदू विवाह अधिनियम वर्ष 1955 के, जिसमें अधिनियम धारा 13 के तलाक के आधार जो प्रावधान करती है, ये बताने की आवश्यकता नहीं कि अनुभाग में मूल रूप से अनुभाग के तहत प्रदान किए गए आधारों में कई संशोधन किए गए। याचिका प्रस्तुति ठीक पहले कम से कम दो साल की निरंतर अवधि के लिए परित्याग का आधार एक आधार है, ये एक उजागर करने की आवश्यकता नहीं है। इस परित्याग में आवश्यक रूप से पति और पत्नी का अलग रहना ही शामिल है। और कोर्ट ने क्या कहा, कोर्ट ने यह भी कहा कि ऐसे विवादों को निपटने के दौरान जो तथ्य हैं वो ये हैं कि अलग रहने वैसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन दूसरी ओर तलाक की याचिका का विरोध करने का कई कारण हो सकते हैं, या इसलिए जब पक्ष जो तलाक के लिए परस्पर सहमत होते हैं तो हिंदू विवाह अधिनियम तेरह बी तक याचिका दायर की जाती है। जो कोर्ट ने अपने जो तर्क में ये एक इम्पोर्टेंट बात कही। जो फाइनल जो कंक्लूजन था वो क्या था, कोर्ट ने जो था वो उसने ये कहा, कोर्ट ने अपने कंक्लूजन में ये बताया कि जो अदालतें जीवन में ऐसी ज़मीन हकीकतों पर मुखसर बनी नहीं रह सकती और न्यायालय का न्याय चाहने वाली वादकारियों के प्रति जवाबदेह है। और जो प्रधान न्यायाधीश परिवार न्याय द्वारा जो केस था जो उसके निर्णय के आदेश को रद्द करते हुए जो पति की जो अपील है उसको स्वीकार कर ली और उसको पति को जो तलाक की उसको डिग्री दे दी जाती है। तो कि जो कि हाल ही में इलाहाबाद हाई कोर्ट का ये एक लेटेस्ट judgement आया था जिसमें पति की जो अपील है उसको स्वीकार कर लेते हैं और उसको तलाक की डिग्री मिल जाती है। आशा करते हैं ये judgement आपको समझ में आया होगा, इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट समझ में आए होंगे और क्या इसमें बात उठी वो समझ में आया होगा। अगर तब भी कोई Query हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट judgement सीरीज का। तब तक के लिए धन्यवाद।